Hello doston, अगर आप अपने मोबाइल से Cartoon Animation बनाना चाहते हैं और आपको कोई नॉलेज नहीं है कि उसको कैसे बनाया जाता है, तो आप सही वीडियो पर आए हैं, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको kinemaster पर एनिमेशन बनाने के बारे में ए टू जेड सब चीज़ें बताऊंगा और मैं आपको एक ऐसी Cartoon Animated Video बना के भी दिखाऊंगा। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आ गया हूँ अपने स्मार्टफोन की स्क्रीन पर और मैंने kinemaster app ओपन कर लिया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपके जो वर्जन है kinemaster उसके हिसाब से डिफ़र कर सकता है। मेरे पास लेटेस्ट वर्जन है तो उस हिसाब से ये स्क्रीन आपको देखने को मिलेगी। सबसे पहले आपको क्रिएट न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको एस्पेक्ट रेशो में सिक्सटीन इस टू नाइन का रेशो सिलेक्ट करना है, जो स्टैंडर्ड रेशो होता है। बाकी आपको सारी सेटिंग्स जो हैं वो सेम रखना है। अब आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मीडिया ब्राउज़र का आइकन बता रहा है, लेकिन हम इसको अभी यूज़ नहीं करना है। तो दोस्तों अगर आपको kinemaster के बारे में बिल्कुल नहीं पता तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आपने आपको देखने को मिलेंगे। सबसे पहला ऑप्शन होता है मीडिया। तो मीडिया से दोस्तों क्या होता है, यहाँ पर आप इमेजेस या वीडियोस को सिलेक्ट कर सकते हैं और उनको मेन लेयर पे ला, ला सकते हैं। तो ये जो लेयर्स होती हैं ये बिल्कुल बैकग्राउंड की तरह होती हैं और इनके ऊपर आप जो लेयर्स लगाते हैं वो एड ऑन्स की तरह इस्तेमाल किए जाते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एक इमेज ले लेता हूँ। ये एक मैंने वाइट बैकग्राउंड ले लिया है, ये चेक मार्क पे भी मैंने क्लिक कर दिया है। तो यहाँ पर एक और चीज़ जो आपको ध्यान रखना है वो ये है कि आप इसको ड्रैग कर सकते हैं और अपने एनिमेशन का ड्यूरेशन उस हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं ड्यूरेशन रखूँगा five point four point two seconds का। तो दोस्तों इतना ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको सारे ऑप्शंस, दूसरे जो ऑप्शंस हैं वो इनेबल हो गए हैं। यहाँ पे आपका लेयर्स का ऑप्शन भी इनेबल हो गया है। आप इसको जूम इन और जूम आउट कर सकते हैं और इससे आप और क्लोजली देख सकते हैं फ्रेम बाय फ्रेम कि आपके टाइमलाइन पे क्या-क्या हो रहा है। यहाँ पर जो भी चीज़ें आप ऐड करेंगे उनको आप देख सकते हैं इस ऑप्शन के ज़रिए, जो कि एक ड्रॉप डाउन की तरह है। अब दोस्तों यहाँ पर हम अपने एलिमेंट्स को ऐड करना शुरू करेंगे और मैं आपको बेसिक Keyframe Animation के बारे में बताना चाहूँगा पहले, क्योंकि वो जानना बहुत ज़रूरी है किसी भी Cartoon Animation को आपको बनाने से पहले, क्योंकि वो ट्रेडिशनल एनिमेशन की तरह होता है। तो Keyframe Animation में दोस्तों क्या होता है, आप कोई भी ऑब्जेक्ट को, कोई भी ऑब्जेक्ट, आप कोई भी ऑब्जेक्ट सेलेक्ट कर लें, जैसे मैं यहाँ पे एक सर्कल सेलेक्ट कर लेता हूँ, तो यहाँ पर आपको एक स्टार्टिंग पोजीशन देना पड़ती है और एक एंड पॉइंट देना पड़ता है। तो एक स्टार्ट पॉइंट और आप एंड पॉइंट बताते हैं किसी भी सिस्टम, किसी भी सिस्टम को, और वो सिस्टम उस ऑब्जेक्ट को वहाँ से दूसरी पोजीशन पर ले जाता है और उसको मूव करवाता है, और इसी से हमारा एक एनिमेशन मिलता है और हमें एक मूवमेंट मिलता है उस ऑब्जेक्ट का। दोस्तों यहाँ पर आप स्टार्ट पॉइंट कोई सा भी रख सकते हैं और एंड पॉइंट कोई सा भी रख सकते हैं। उसके बाद आप उसको उस, उस फ्रेम को चेंज करना पड़ता है और ये एक एनिमेशन मिलता है। तो यहाँ पर जैसे मैं आपको करके बताऊँ तो जैसे मैंने इसको, इसकी टाइमलाइन को छोटा कर दिया है इस ऑब्जेक्ट की, इस सर्कल की हमारे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अब ये आइकन दिख रहा होगा आपको, ये की फ्रेम का आइकन है, इस पर आपको क्लिक करना है और आप देख सकते हैं यहाँ पे एक प्लस का और एक माइनस का बटन है। अभी एक प्लस का बटन आ रहा है तो यहाँ पर इनिशियल मेरी जो पोजीशन है आप देख सकते हैं, मैं इसको थोड़ा जूम इन कर देता हूँ। तो ये, ये हमारा पहला जो की फ्रेम है उस पर हमारा ऑब्जेक्ट यहाँ पर है, लेकिन मैं इसको चाहता हूँ कि ये ऑब्जेक्ट यहाँ पर रहे। ठीक है दोस्तों, और हमारा नेक्स्ट की फ्रेम होगा उसको आप अपने ड्यूरेशन के हिसाब से देख सकते हैं जितने देर में आपको चाहिए उसकी पोजीशन। तो मैं यहाँ पर एक और की फ्रेम इंसर्ट कर देता हूँ ये प्लस के आइकन के थ्रू, और मैं इसकी ऑब्जेक्ट की पोजीशन चेंज कर देता हूँ। तो दोस्तों मैंने इसका एक स्टार्ट पॉइंट दे दिया है और एक एंड पॉइंट दे दिया है सिस्टम को, और वो अब सिस्टम उस ऑब्जेक्ट को वहाँ तक ले जाएगा जहाँ तक उसका एंड पॉइंट है। ठीक है, तो अब मैं इसको आपको प्ले करके दिखा देता हूँ। तो देख देख सकते हैं दोस्तों आप यहाँ पर ऑब्जेक्ट जो है वो मूव कर रहा है। ये हमारा जो Kinemaster ऐप है वो की फ्रेम टेक्निक का यूज़ करके इस ऑब्जेक्ट को इस पोजीशन से दूसरी पोजीशन तक ले जा रहा है की फ्रेम्स का यूज़ करके। ऐसे ही हम की फ्रेम्स, ये तो दोस्तों हो गई पोजीशन, ये एक फैक्टर होता है Keyframe Animation में, लेकिन दूसरा फैक्टर होता है दोस्तों साइज़। तो आप यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि आपको सिर्फ पोजीशन ही चेंज करना हो, आपके, आपके कैरेक्टर, आपका ऑब्जेक्ट के पोजीशन यहाँ ये हो सकती है और साइज़ ये हो सकता है, लेकिन अगले की फ्रेम पे आपकी पोजीशन ये हो सकती है और उसके अगले की फ्रेम पर आपकी कोई और पोजीशन और कोई और साइज़ हो सकता है। शायद आपका ऑब्जेक्ट पूरा बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाए। तो जैसे मैं इतना, मैंने पूरा कवर कर दिया सर्कल से। अब हम देखते हैं कि हमारा एनिमेशन कैसा लग रहा है। तो आप देखिए ज़रा, यहाँ पे मैंने इसको प्ले किया और आप देखिए बहुत ही, ये क्या हुआ दोस्तों, ये साइज़ को उसने अडेप्ट किया, उसने जो सिस्टम है, जो ऐप का की फ्रेम टेक्निक है, उसने पूरा उस सर्कल को एनलार्ज कर दिया बहुत ही शॉर्ट इंटरवल ऑफ टाइम में। अगर हम इसी को यहाँ से हटा देते हैं इस माइनस के साइन के थ्रू और बिल्कुल एंड में रखते हैं तो ये बहुत स्लोली बढ़ेगा। तो टाइम के हिसाब से भी हमें की फ्रेम टेक्निक का इस्तेमाल करना आना चाहिए। तो ये दोस्तों बहुत ही बेसिक चीज़ थी और बहुत ही बहुत ही काम की चीज़ है, क्योंकि इसी से हम अपना Cartoon Animation बनाएंगे। अब दोस्तों दो फैक्टर्स तो हो गए, एक पोजीशन और एक हमारा साइज़। तीसरा फैक्टर होता है दोस्तों रोटेशन। अब मैं इस सर्कल को डिलीट कर देता हूँ और मैं लेकर आ जाता हूँ अपने एक स्क्वायर को, क्योंकि दोस्तों सर्कल पूरा हर जगह से सर्कुलर होता है तो उससे हम रोटेशन समझ नहीं पाएंगे आसानी से। तो इसलिए मैं यहाँ पर एक स्क्वायर को ले आया हूँ और यहाँ पर मैं इसका की फ्रेम दे देता हूँ एक। ये मैंने एक इसकी इनिशियल पोजीशन दे दी है और मैं इसकी नेक्स्ट पोजीशन यहाँ पे रखता हूँ और मैं इसको रोटेट कर देता हूँ।
ठीक है दोस्तों, थोड़ा सा, और यहाँ पे जाके इसको मैं और रोटेट कर देता हूँ और इसकी की फ्रेम पोजीशन चेंज कर सकता हूँ। दोस्तों आप देखेंगे कि ये कैसे एनिमेट होगा। ठीक है दोस्तों, तो ऐसे ही आप अपनी क्रिएटिविटी के हिसाब से एनिमेट कर सकते हैं। यहाँ पर एक और फैक्टर होता है दोस्तों जो होता है ओपेसिटी, लेकिन KinemaSTER में ये ऑफर नहीं होता है as a keyframe technique के उस पर। लेकिन अगर आप प्रोफेशनल Cartoon Animation softwares या प्रोफेशनल Animation Software जैसे आफ्टर इफेक्ट्स का इस्तेमाल करेंगे या क्रीता जो एक cartoon animation free cartoon animation software है उसका इस्तेमाल करेंगे तो आपको उनमें ये देखने को मिलेगा। एक होता है पोजीशन, दूसरा साइज़, तीसरा रोटेशन और चौथा ओपेसिटी। तो इन चारों को आप एक साथ चेंज कर सकते हैं और उनसे अपने कार्टून एनिमेशंस आसानी से बना सकते हैं। अगर आपने ओल्ड फिल्म्स देखी हैं जैसे टू डी फिल्म्स अलादीन या कोई और सी भी डिज्नी की फिल्म देखी है जो टू डी में बनती थी, तो उसमें हर फ्रेम को वो ड्रॉ करते थे बाय हैंड, और जैसे ही उनको एक सीरीज़ एक फिल्म के उसमें मूव किया जाता था तो वो एक एनिमेशन के उसमें आ जाता था। तो यही की फ्रेम टेक्निक होती है जिसका हम इस्तेमाल करेंगे। एक और एग्जांपल है दोस्तों फ्लिप बुक। अगर आपने फ्लिप बुक देखी है जिसमें हमने एक फ्रेम पर हम ड्रॉ करते हैं, दूसरे फ्रेम पर ड्रॉ करते हैं, उसको फिर हम फ्लिप करते हैं तो एक हमें एनिमेशन देखने को मिलता है जिसके अंदर हमारा कैरेक्टर या ऑब्जेक्ट मूव करता है। तो दोस्तों इसी तरह मैं आपको एक Intro बना के दिखाना चाहता हूँ जिस इसी की फ्रेम टेक्निक का इस्तेमाल करके, इन्हीं सर्कल्स का इस्तेमाल करके। तो यहाँ पर ये हमारा, हम इसका थोड़ा ड्यूरेशन छोटा कर देते हैं सर्कल का, ब्लैक सर्कल का। अब मैं इसका की फ्रेम, फर्स्ट की फ्रेम रखूँगा स्क्रीन के बाहर दोस्तों। तो मैं इसको स्क्रीन के बाहर ले जाता हूँ, मतलब मैं चाहता हूँ कि ये स्क्रीन के अंदर आए सर्कल, ठीक है। तो इसको मैं छोटा कर देता हूँ। ये मैंने दोस्तों छोटा कर दिया है बहुत ज़्यादा, इसको मैं बाहर रख देता हूँ। और मैंने इसको छोटा कर दिया है। और अब मैं अगले की फ्रेम पे ले जाता हूँ इसको, और यहाँ पर मैं चाहता हूँ कि ये बड़ा हो जाए, ठीक है दोस्तों। तो मैं इसको अंदर लेकर आता हूँ और मैं चाहता हूँ ये सेंटर पर आ जाए। तो ये अब सेंटर पर आ गया है, इसको मैं छोटा कर देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों मैंने इसको छोटा कर दिया है और अब, अब मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ ये कैसा लग रहा है, ठीक है दोस्तों। तो ये थोड़ा स्लो आ रहा है, इसको मैं थोड़ा फास्ट लाना चाहता हूँ। तो मैं क्या करूँगा, इसको वापस ले जाऊँगा ऐसे। यहाँ पे चाहता हूँ कि मैं वो सेंटर में आए, तो ये अब सेंटर में आ गया है। इसको मैं थोड़ा कम कर देता हूँ इसका साइज़। तो दोस्तों यहाँ पे ये सेंटर में आ गया है और ये थोड़ा फास्ट आएगा अब, ठीक है। इस फ्रेम को मैं रिमूव कर देता हूँ क्योंकि अब मुझे ज़रूरत नहीं है। तो अब देखें हम हमारा एनिमेशन को, ठीक है दोस्तों। तो ये आ गया है, थोड़ा फास्ट भी आ रहा है। अब हम चाहते हैं कि इसी फ्रेम से हमारा सर्कल जो है वो बड़ा हो जाए। तो अब इसको हम बड़ा करते हैं बहुत ही शॉर्ट टाइम में, ताकि वो एज अ ट्रांजिशन की तरह लगे, ठीक है। तो मैं इसको की फ्रेम पे इनेबल कर देता हूँ और यहाँ पे मैं एक की फ्रेम ऐड कर देता हूँ और इसको मैं फुल बड़ा कर देता हूँ जितना मुझसे बड़ा हो सकता है, बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया, ठीक है दोस्तों। तो अब हम इसको प्ले करके देख लेते हैं कि कैसा लग रहा है।
तो आप देख सकते हैं कुछ ज़्यादा ही तेज़ हो गया है ये। तो मैं इसको, इसका की फ्रेम जो है थोड़ा सा आगे कर देता हूँ और जो पहल पिछला की फ्रेम है उसको मैं रिमूव कर देता हूँ। अब मैं देखता हूँ कि कैसे बढ़ रहा है ये। अभी भी दोस्तों ये थोड़ा मुझे तेज़ लग रहा है, तो इसलिए मैं इसको हटाकर दूसरा ला रहा हूँ और इसको मैं हटा देता हूँ। अब देखते हैं कैसा बढ़ रहा है ये। तो दोस्तों अब सही ये लग रहा है मुझे ये। ऐसे ही मैं दूसरे सर्कल्स भी ला सकता हूँ और उनको एनिमेट कर सकता हूँ। तो मैं चलिए दूसरे सर्कल्स ले आता हूँ जल्दी से। तो आप देख सकते हैं मैं ये दूसरा सर्कल ले आया हूँ यहाँ पर, और इस सर्कल को मैं उसी पोजीशन पे ले जाना चाहता हूँ जैसे ये हमारा पिछला सर्कल था। और यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं इसको थोड़ा छोटा कर देता हूँ और यहाँ पर की फ्रेम्स के ज़रिए मैं इसको, जैसे यहाँ पर हमारा ये आ रहा है, मैं इसको थोड़ा लेट लाना चाहता हूँ यहाँ पर, तो मैं क्या करूँगा, हल्का सा ये थोड़ा जितना जितनी जल्दी ये बड़ा होगा उसी टाइम पर मेरा ये दूसरा ऑब्जेक्ट आएगा और यहाँ पर मैं एक की फ्रेम ऐड कर देता हूँ। ओ माय गॉड सॉरी, ये नीचे वाले की फ्रेम पे मुझे ऐड करना है, तो मैं यहाँ पर इसको ऐड कर देता हूँ। और जो मेरा पिछला की फ्रेम है उसमें ये ऑब्जेक्ट बाहर होना चाहिए, तो मैं इसको बाहर रख देता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो मैंने इसको बाहर रख दिया है। अब ये भी थोड़ी देर में आएगा और ये भी थोड़े टाइम में, जितने टाइम में ये हो रहा है उतने ही टाइम में हमारा दूसरा एनिमेशन भी, हमारा दूसरा सर्कल भी फुल बड़ा हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो मैं इसको फुल बड़ा कर देता हूँ और ये पूरा फुल बड़ा कर दिया है मैंने। अब हम इसको प्ले करके देखते हैं कि कैसा लग रहा है। ठीक है दोस्तों, तो ये बहुत ही ज़बरदस्त लग रहा है। अब मैं इसके अंदर कलर्स ऐड करूँगा, ऐसे ही मैं दूसरे सर्कल्स भी ऐड कर सकता हूँ। तो यहाँ पर मैंने बहुत सारे सर्कल्स बना लिए थे, लेकिन दोस्तों मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ कि आप इसको as a transition intro videos के लिए कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप जाएँ, इस, इसको आप डुप्लीकेट कर लें पहले, ये वाली जो लेयर है हमारे ऑरेंज सर्कल की, इसको मैं डुप्लीकेट कर लेता हूँ और मैं इसको, मैं इसका ह्यू चेंज कर देता हूँ एडजस्टमेंट में जाके। ह्यू से मतलब क्या होता है दोस्तों, इससे कलर चेंज हो जाता है पूरे सर्कल का। तो यहाँ पर मैं बैक में आता हूँ। ठीक है दोस्तों, अब अभी हमें सर्कल दिख नहीं रहा है क्योंकि वो उस लेयर के टॉप पर है, तो मैं इसको हल्का सा मूव कर देता हूँ हमारी नीचे वाली लेयर को, बिल्कुल थोड़ा सा मैं इसको जूम कर लेता हूँ। ठीक है दोस्तों, मैंने यहाँ पे इसको मूव कर दिया। अब आप देख सकते हैं एक सर्कल आ रहा है इसके साथ पीछे जो पिंक कलर का है। तो ये दोस्तों मैंने ह्यू चेंज कर दी थी इसकी, तो इसलिए वो ऐसा आ रहा है। अब हम पिंक कलर से एक सर्कल हमारा ये हो गया है। अब हमारा एक और सर्कल, हम इसको एक और डुप्लीकेट करेंगे एक और बार इस लेयर को, और इसी को हम फिर से एनिमेट करेंगे इतनी ही ड्यूरेशन में अप्रॉक्सीमेटली। तो मैं इसको पीछे कर देता हूँ और आप देख सकते हैं हमें एक और सर्कल दिखने लगेगा। इसका थोड़ा ड्यूरेशन ज़्यादा हो गया है तो इसको मैं थोड़ा कम कर देता हूँ। अब देख सकते हैं आप कि ये साथ साथ आ रहे हैं तीनों। तो अब मैं इसका कलर चेंज कर देता हूँ एडजस्टमेंट में जाके।
तो आप देख सकते हैं मैंने इसका कलर हल्का सा चेंज कर दिया है, जो कि अब हो गया है हल्का सा पर्पल दोस्तों। तो मैंने इसका पर्पल चेंज कर दिया है कलर। अब मैं इसी लेयर को एक और बार डुप्लीकेट करूँगा और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, वही चीज़ करूँगा रिपीटेडली। अब आप देख सकते हैं एक और सर्कल आने लगा है पर्पल सर्कल के साथ। तो मैं इसको भी एनिमेट कर देता हूँ जल्दी से। कलर फ़िल्टर में जाके, नो दोस्तों कलर फ़िल्टर में नहीं, मुझे जाना है एडजस्टमेंट में। एडजस्टमेंट में जाके हमें ह्यू वाले ऑप्शन पे जाना है आखिर में है जो, और इसका कलर मैं कर देता हूँ डार्क पर्पल दोस्तों, ठीक है। अब हमें एक और बार इस लेयर को डुप्लीकेट करना है। अब एक और बार डुप्लीकेट हो गया है ये लेयर, और यहाँ पर इसको मैं अब फिर से वही उसी ड्यूरेशन में, उसी टाइम के हिसाब से, उसी टाइम गैप के हिसाब से मैं इसको चेंज कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं एक और सर्कल आ रहा है, इसका हल्का सा टाइम गैप ज़्यादा हो गया है तो मैं इसको वापस एडजस्ट कर देता हूँ। अब देखिए आप इस वो भी चिपक कर आ रहा है बिल्कुल। तो हम इसको एडजस्टमेंट में जाके इसका भी कलर हल्का सा चेंज कर देते हैं। इसको मैं करना चाहूँगा डार्क ब्लू, तो ये डार्क ब्लू हो गया है दोस्तों। अब हमारा एक और, हमें एक और बार यही प्रोसेस करना पड़ेगा ताकि हमें बहुत सारे कलर वेरिएशन कलर वेरिएशंस देखने को मिले। तो मैं इसको एक बार वही कर देता हूँ। थोड़ा ये दूर हो गया है, इसको मैं करीब में ले आता हूँ। तो ये भी अब चिपक के आने लगा है दोस्तों। अब मैं इसका भी कलर एडजस्टमेंट में जाके इसका भी मैं कलर हल्का सा चेंज कर देता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो ये भी चेंज हो गया है। अब आखिरी लेयर दोस्तों, बहुत ज़्यादा हो गई हैं लेयर्स। अब मैं आखिरी लेयर और ऐड कर देता हूँ बस। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने आखिरी लेयर भी ऐड कर दी है और यहाँ पर इसका भी मैं एडजस्टमेंट में जाके चेंज कर देता हूँ और मेरा ये पूरा ग्रीन कर दिया है मैंने इसे। अब आप देख सकते हैं बहुत सारे सर्कल्स आ रहे हैं। अब मैं इसको प्ले करके दिखाऊंगा तो आपको दोस्तों मैजिक लगेगा बिल्कुल ये। तो मैं इसका पहले लेयर्स को छोटा कर देता हूँ ताकि ये हमारे एनिमेशंस के बाहर नहीं जाएं और ये अंदर ही रहें, ठीक है दोस्तों। तो मैंने इनको छोटा कर दिया है, आपको भी ऐसे ही छोटा करना पड़ेगा अगर आपकी लेयर्स बाहर जा रही हैं तो टाइमलाइन के, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारी लेयर्स छोटी हो गई हैं। अब हम इसको आपको प्ले करके दिखाता हूँ मैं आपको। तो ये मैंने प्ले कर दिया है, तो आप देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त ट्रांजिशन इफेक्ट आ रहा है दोस्तों। ऐसे ही आपको करना है। तो दोस्तों हमारा Intro तो रेडी हो गया है। इसके बाद हमें क्या करना है दोस्तों, हम आपने कार्टून, आपने Keyframe Animations की टेक्निक समझ ली है। अब, अब बारी आती है हम अपने कैसे कार्टून Animated video को बनाएं। अगर आपके पास Kinemaster app है जो बहुत स्लो वर्क कर रहा है तो आप क्या करिएगा कि आप इसको एक्सपोर्ट कर लीजिएगा पहले ही। यहाँ से आप इसको एक्सपोर्ट कर सकते हैं, तो यहाँ से आप इसको एक्सपोर्ट कर लीजिएगा, मतलब आप इसको वीडियो में कन्वर्ट कर लीजिएगा one eight ten eighty P quality में। और दोस्तों उसके बाद आप जो एनिमेशन बनाएंगे, अपना कार्टून Animated Animation बनाएंगे, उसको न्यू प्रोजेक्ट में बनाइएगा, क्योंकि वो उससे एक ही प्रोजेक्ट में हैवी लोड नहीं पड़ता, बहुत ज़्यादा एलिमेंट्स नहीं होते। तो इससे आपका जो स्पीड है एनिमेशन की और आपके जो प्रोसेसिंग पावर है फ़ोन की वो भी ज़्यादा यूज़ में नहीं आएगी और आप स्मूथली काम कर पाएंगे। और यही टेक्निक मैं भी इस्तेमाल करता हूँ। तो मैं क्रिएट न्यू पे जाऊँगा और वही प्रोजेक्ट मेरा आस्पेक्ट रेशो और वो सब चीज़ें होंगी। और यहाँ पर मैं क्या करूँगा दोस्तों, अब मैं अपना Cartoon Animation यहाँ पे बनाऊँगा। तो इसलिए दोस्तों आपको अब सबसे पहले क्या करना है, आपको एक कार्टून Animated Background चाहिए। कार्टून Animated Background के लिए दोस्तों आप खुद एक कार्टून Animated Background बना सकते हैं। यहाँ से क्या कर, क्या करना है आपको, आप कोई सा भी एक सीन ले लें जो आपके एनिमेटेड मूवी के हिसाब से हो, और उसके साथ आप जो है ट्रांसपेरेंट कार्टून एनिमेटेड यानी कार्टून इलस्ट्रेशंस जो है उनको क्रोम से डाउनलोड करके आप इंपोर्ट कर सकते हैं अपने, अ, सीन में, और यहाँ पे एक सीन डिज़ाइन कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि मैं एक सीन डिज़ाइनिंग के ऊपर वीडियो बनाऊँ तो आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। लेकिन दोस्तों मैं शॉर्टकट प्रेफर करता हूँ, तो आ, आप भी वही प्रेफर करिए अगर आप बिगनर हैं। तो यहाँ पर मैं क्या कर सकता हूँ, मैंने एक कार्टून Animated Background जो मैं फ्री में डाउनलोड करा था यूट्यूब से, उसको मैं नॉन कॉपीराइटेड है दोस्तों, तो कॉपीराइट का कोई इशू नहीं आएगा। यहाँ पर मैं उसी Animated Background का इस्तेमाल करूँगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इसको मैं प्ले करके दिखा देता हूँ आपको। दोस्तों इस कार्टून Animated Background से हमारा आधा काम तो हो ही गया, क्योंकि अगर आप इस Animated Background को देखेंगे, मैं इसका भी वॉइस ऑफ कर देता हूँ यहाँ से मिक्सर ऑप्शन में जाके। यहाँ पर आप देखिए तो यहाँ पे क्लाउड्स मूव कर रहे हैं, पत्ते जा रहे हैं, विंड मूव कर रही है और एक साइकिल वाला है। साइकिल वाले की मुझे ज़रूरत नहीं है, अगर आपको ज़रूरत है तो आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने ये यहाँ तक साइकिल वाला चला गया है। तो मैं क्या करूँगा दोस्तों, सिज़र वाले ऑप्शन पे जाऊँगा और trim left to left of play head पे क्लिक कर दूंगा। तो इससे सारा लेफ्ट वाला जो पार्ट है हमारे क्लिप के जो टाइमर है उसका, वो सारा डिलीट हो जाएगा। तो ये डिलीट हो गया है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं इसको प्ले करूँगा और मुझे जितने ड्यूरेशन का एनिमेशन बनाना है उसके उतना मैं पार्ट ले लूँगा और बाकी सब कट कर दूँगा। तो मुझे चाहिए दोस्तों ये वाला सीन जो है वो मुझे चाहिए 4.2 सेकेंड्स के लिए। तो मैं 4.2 सेकेंड्स का ये ले लेता हूँ। मेरे, मैं दूसरे सीन्स भी इंपोर्ट करूँगा इसके अंदर, जैसा आपने इनिशियल वाली वीडियो में देखा होगा। तो मैं इसको कट कर लेता हूँ जल्दी से। दोस्तों जूम करके भी आप कट कर सकते हैं, उससे और आसानी होगी और, और ज़्यादा आपको मिली सेकेंड्स के अंदर कट कर पाएंगे प्रिसाइजली। तो मैं यहाँ पर कट कर रहा हूँ 4.266 सेकेंड्स पे। तो trim right of the play head से करूँगा मैं ट्रिम, तो ये पूरा ट्रिम हो जाएगा, राइट का भी हट जाएगा। और ये दोस्तों हमारे पास एक फ्रेश बैकग्राउंड आ गया है कार्टून एनिमेटेड। तो आधा काम तो हो ही गया है दोस्तों। अब हमें क्या करना है दोस्तों, ये हमारा Animated Background आ गया है। अब हम जो हमारा दूसरा बैकग्राउंड है उसको भी ले लेते हैं। तो उसके लिए भी हमें मीडिया लेयर पे जाना है। तो ये बैकग्राउंड्स जो होंगे दोस्तों हमारे मेन लेयर होंगे, इसके ऊपर हम अपनी कार लगाएंगे, क्लाउड्स लगाएंगे, चिड़ियाओं को लगाएंगे और भी बहुत सारी चीज़ें करेंगे। तो मीडिया लेयर में आपको जाना है और आपको ने जो दूसरा बैकग्राउंड है जो आपको इंटरनेट से मिले हैं उनको आप इंपोर्ट कर लीजिएगा। इन, इन बैकग्राउंड्स का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये फ्री नॉन कॉपीराइटेड है।
और इनके ओनर्स जो इन्होंने बनाए हैं उन्होंने भी इनको नॉन कॉपीराइटेड बताया था। तो दोस्तों इनको आप इंपोर्ट कर सकते हैं। मुझे यहाँ पर एक बैकग्राउंड बहुत अच्छा लगा कार्टून एनिमेटेड, वो ये है। तो इसको मैं प्ले करके दिखा देता हूँ आपको। इसकी मैं वॉइस ऑफ कर देता हूँ क्योंकि मेरी वॉइस नहीं आएगी अगर इसकी वॉइस, इसका मतलब म्यूज़िक बजेगा बैकग्राउंड का इस वीडियो का, तो इसलिए मैंने इसकी वॉइस ऑफ कर दी है। अब मैं इसको प्ले करके दिखाता हूँ। दोस्तों मुझे यहाँ से चाहिए क्योंकि यहाँ से मेरा बैकग्राउंड आ रहा है, तो मैं इसको trim left of the play head कर दूंगा तो मेरा लेफ़्ट का पूरा पार्ट चला जाएगा जो भी वीडियो के शुरू में था। अब मैं यहाँ से देखूँगा कि मुझे कितनी ज़रूरत है, तो मैं इसको प्ले करता हूँ। दोस्तों यहाँ पर मैं 9.5 सेकेंड्स पर इसको ट्रिम कर रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने इसको अब ट्रिम कर दिया है right of the play head. तो दोस्तों ये हमारा एक बैकग्राउंड हो गया है। अब हमारा एक और बैकग्राउंड, हमें एक और बैकग्राउंड की ज़रूरत है। अगर आपने मेरी इनिशियल ये Intro वीडियो देखी होगी तो इसी बैकग्राउंड का मैंने दो बार इस्तेमाल करा है और बहुत क्लेवरली इस्तेमाल करा है, तो मैं आपको वही ट्रिक सिखाता हूँ। तो आपको इसको क्या करना है, थ्री डॉट वाले आइकन से डुप्लीकेट करना है और ये हमारी दूसरी लेयर तैयार हो गई है और हमारा एनिमेशन जो है फिफ्टीन सेकेंड्स का ऑलमोस्ट हो गया है। अब हमें क्या करना है दोस्तों, अब ये इन बैक इन दो बैकग्राउंड्स को, ये सेम बैकग्राउंड्स है दोनों, इनको हम दो तरीके से कैसे इस्तेमाल करें तो वो मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर आप इस लेयर पर क्लिक कीजिए और ये जो ऑप्शन है ऊपर, इसको हम रीसाइज़ कर सकते हैं हमारे बैकग्राउंड को। तो हमारी स्टार्ट पोजीशन, हमारी क्योंकि कार यहाँ से लेके आखिर तक जाएगी और हमें ऐसा दिखाना है कि वो मूविंग इफेक्ट है, तो इसीलिए हम अपनी स्टार्टिंग पोजीशन जो रखेंगे वो ये साइड रखेंगे बैकग्राउंड का। तो मैं इसको जूम करके दिखा देता हूँ आपको। तो ये हमारा बैकग्राउंड हो गया है और ये हमारी स्टार्टिंग पोजीशन हो जाएगी। हल्का सा मैं इसको बड़ा कर देता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये हमारी स्टार्टिंग पोजीशन हो जाएगी। अगर आप स्क्रीन के इस साइड देखें तो हमारी स्टार्टिंग पोजीशन ये है और हमारी कार यहाँ से वहाँ तक मूव करेगी, तो इसका एंड पोजीशन जो होगी हमारी वो ये होगी। तो हमारा जो ये Kinemaster का जो ऐप है वो हमारी स्क्रीन को ऐसे मूव करेगा कि ऐसा लगेगा कि कार मूव कर रही है और हमारा कैमरा उसके साथ मूव कर रहा है। तो मैं इसको यहाँ पे सेट कर देता हूँ और अगर आप देखें तो ये हमारा ये हमारा सीन सेट हो गया है और ऑलमोस्ट दोनों सीन सेम है। तो अगर आप इसके आप अपनी स्क्रीन के साइड में जो छोटा सा ये दिख रहा है इसको इसके हिसाब से भी देख सकते हैं, क्योंकि दोनों को दोनों का साइज़ सेम होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो हमारा ऐसा लगेगा कि बैकग्राउंड छोटा बड़ा हो रहा है। ठीक है दोस्तों, तो मैं इसको छोटा कर देता हूँ थोड़ा सा और, और अब मुझे लग रहा है कि ये सही है थोड़ा सा, और ये हमारा बैकग्राउंड हो गया है रेडी। मैं इसको देख लेता हूँ ऊपर टच करके कि ऐसा ही है या यह गलत है। तो दोनों सही लग रहे हैं मुझे दोस्तों।
ये वाला मुझे थोड़ा छोटा लग रहा है, इसको मैं थोड़ा और बड़ा कर देता हूँ। तो दोस्तों हमारा ये बैकग्राउंड रेडी हो गया है। अब हमारा एक और बैकग्राउंड की ज़रूरत है। अब मुझे जूम, जूम आउट इफेक्ट दिखाना है, जो आखिर में आपने देखा होगा इंटर वीडियो में मैंने जूम आउट इफेक्ट करा था। तो मैं इस, इसी ऑप्शन का इस्तेमाल करूँगा और इसमें मेरा सेम वो रहेगा इनिशियल पोजीशन, लेकिन हमारी एंड पोजीशन जो होगी वो जूम आउट हो जाएगी, मतलब हम पूरा बैकग्राउंड दिखा देंगे उसमें। तो मेरी सेम इनिशियल पोजीशन रहेगी इसमें भी, और हमारी जो आखिर की पोजीशन है उसमें हम अपना पूरा बैकग्राउंड दिखा देंगे। तो हम प्ले करके दिखाता हूँ मैं आपको कि कैसा लगता है ये। तो आप देख सकते हैं ऐसा लग रहा है कि हमारा कैमरा मूव कर रहा है, और ये दूसरा हमारा बैकग्राउंड है जो ऐसा लग रहा है कि जूम आउट हो रहा है और हमारी कार जो है वो पास हो जाएगी यहाँ से। दोस्तों हमने अपना बैकग्राउंड तो सेटअप कर लिए हैं। अब हमारी बार बात आती है हमारी कार की। अब हम इसको कार को कैसे लाएंगे और कार को कैसे एनिमेट करेंगे। तो दोस्तों इसी के लिए भी आप की फ्रेम टेक्निक का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप की फ्रेम टेक्निक के ज़रिए कार के व्हील्स को मूव कर सकते हैं और कार को ही मूव कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको सजेस्ट करूँगा शॉर्टकट तरीका वही जो आप यूट्यूब से भी देख सकते हैं और यूट्यूब से ही कार को ले सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको ग्रीन स्क्रीन मैं आपको दे दूँगा, बहुत सारी हैं ग्रीन स्क्रीन। तो यहाँ पर आप कार की ग्रीन स्क्रीन देख सकते हैं। तो इन कार की ग्रीन स्क्रीन्स को आप यूज़ कर सकते हैं, बहुत सारी कार्स हैं। तो ये फ्री में फ्री टू यूज़ हैं और इनके साथ कोई कॉपीराइट का इशू नहीं आएगा। तो मैं इसी एक कार का इस्तेमाल कर रहा हूँ, तो मैंने इसको अलग कर लिया था। तो यहाँ पर ये हमारी कार आ गई है दोस्तों। इसका मैं क्या करूँगा, इस ले, ये लेयर थोड़ी बाद में आई है, इसको मैं ड्रैग करके फ्रंट में ले आता हूँ और यहाँ पर मेरी कार जो है वो रेडी हो गई है। अब दोस्तों हम क्रोमा की के ज़रिए से इस कार के जो ग्रीन ग्रीन पार्ट है उसको हम रिमूव कर देंगे। तो आपको क्रोमा की फीचर में जाना है, इसको इनेबल करना है। आप देख सकते हैं थोड़ा बहुत डिसअपियर हो गया है। यहाँ पर हमें थोड़े बहुत टॉगल्स के साथ, थोड़े बहुत ऑप्शंस के साथ खेलना पड़ेगा हल्का सा, और हमारी कार जो है वो दिखने लगेगी वापस। तो मैं इस ऑप्शन को स्लाइड करके इधर ले आता हूँ और आप देख सकते हैं मेरी कार जो है वो दिखने लगी है। हल्का हल्का सा ग्रीन दिख रहा होगा आपको, तो मैं उसको सही कर देता हूँ। तो अब आप देख सकते हैं हमारी कार रेडी हो गई है और ग्रीन ग्रीन पूरा रिमूव हो गया है। हमारी कार जो है वो चलने के लिए रेडी है रोड पे। अब मैं इसको प्ले करके दिखा देता हूँ आपको। तो देखिए हमारी दोस्तों कार चल तो रही है, वहाँ वहीं वहीं पर मूव कर रही है, लेकिन दोस्तों हमारी कार जो है वो मूव कैसे करे, आगे कैसे जाए, तो उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, वही जो मैंने आपको शुरू में वीडियो के बताया था की फ्रेम टेक्निक। तो उसके लिए आपको क्या करना है, इस कार की जो है हमारी इनिशियल पोजीशन दोस्तों वो होगी स्क्रीन के बाहर, ठीक है। तो सबसे पहले मैं क्या कर देता हूँ कि हमें क्योंकि कार को तीन बार एनिमेट करना है तीनों बैकग्राउंड के हिसाब से, क्योंकि दोस्तों हमारा बैकग्राउंड एक इस, इसमें स्टैटिक बैकग्राउंड है क्योंकि मूव नहीं कर रहा बैकग्राउंड, इसमें बैकग्राउंड जो है हमारा इस मूव कर रहा है इस एंगल से इस एंगल तक, आखिर एंगल तक, और यहाँ पर जूम आउट हो रहा है। तो तीनों, तीनों के हिसाब से हमें एनिमेट करना पड़ेगा, नहीं तो हमारी कार जो है वो पानी के ऊपर चढ़ जाएगी और वो एक ही पोजीशन फॉलो करेगी। तो इसलिए हम इसको ट्रिम कर देते हैं, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर मैं आया हूँ, इस लेयर को मैंने सिलेक्ट करा, इसको मैंने स्प्लिट कर दिया यहाँ से, तो ये अलग लेयर हो गई।
ये अलग पार्ट हो गया कार का। अब यहाँ पर मैं आया, यहाँ पर भी मैंने ऐसे ही करा और यहाँ पर मैं इस कार की लेयर पर आया और मैंने यहाँ पे स्प्लिट एट प्ले हेड कर दिया तो ये कट गई है यहाँ से भी। और यहाँ पर मैं क्या करूँगा दोस्तों, ये वाली जो लेयर है मेरी, यहाँ पर मेरा कार का एंड हो जाएगा। मैं राइट ऑफ प्ले हेड कर दूँगा तो मेरा राइट का पूरा मूव हो जाएगा और ये रिमूव हो गई है। अब आप देख सकते हैं हमारी कार जो है वो रेडी हो गई है। और अब हमें क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले इसको की फ्रेम टेक्निक पे जाना है और की फ्रेम ऑप्शंस पे जाने के बाद हमारी जो इनिशियल पोजीशन होगी कार की वो यहाँ ये रहेगी, बिल्कुल स्क्रीन के बाहर। और हमारी जो फाइनल पोजीशन होगी स्क्रीन के बाहर कर देता हूँ मैं। और हमारी जो फाइनल पोजीशन होगी दोस्तों वो होगी स्क्रीन के इधर। रीसाइज़ हो गई दोस्तों गलती से। अब हम क्या करेंगे, इसको वापस वहीं ले जाएंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर ये हमारी कार है और हम इसी को बिल्कुल इस साइड वाली स्क्रीन पर ले जाएंगे और हमें ऐसा लगेगा, हमारे जो व्यूअर्स हैं उनको ऐसा लगेगा कि कार मूव कर रही है इधर से इधर और कार एक्चुअली में मूव कर रही है। तो यही है दोस्तों की फ्रेम टेक्निक की पावर। अब मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ कितना अमेजिंग लगेगा आपको। तो देखिए दोस्तों हमारी कार मूव कर रही है और यहाँ से वहाँ तक चली भी गई इतना आसानी से। अब यहाँ पर देख, देख सकते हैं दोस्तों कि हमें इसको भी मूव करना है इस एंड से उस एंड तक। तो हम इसको, इसमें भी वही टेक्निक का इस्तेमाल करेंगे, की फ्रेम टेक्निक का। इसमें हमारी बैक, हमारी जो कार है वो बाहर रहेगी बैकग्राउंड के। यहाँ पर मैं चाहता हूँ थोड़ी कार मेरी बड़ी दिखे, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर क्योंकि हमारा लैंड ही बड़ा है, मतलब जगह ही बड़ा है, रोड ही बड़ा है, तो इसलिए इसको मैं बाहर कर देता हूँ। और हल्का सा मैंने इसको बाहर कर दिया है। और यहाँ पर मैं इसका एंड पोजीशन जो होगी मैं इसकी यहाँ पे ये रख दूँगा कि यहाँ पे एग्जिट करेगी, तो हमें ऐसा लगेगा कि कार हमारे कैमरे के सामने से जा रही है। ठीक है दोस्तों, तो हमारे ये भी हो गया। मैं इसको प्ले करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों देखिए कितना अमेजिंग लग रहा है, बिल्कुल इतने आसान टेक्निक से दोस्तों। अब हम देखिए दोस्तों यहाँ पर हमारी कार जो है, हम इसी टेक्निक का इस्तेमाल करेंगे और हमारी कार को वही बनाएंगे। तो इसके लिए भी हमें की फ्रेम टेक्निक का इस्तेमाल करना पड़ेगा। आप लेयर को सिलेक्ट करिए और ये हमारी कार जो है, अब हमारी कार जो है दोस्तों हमारे पास दो चैलेंजेस हैं। यहाँ पर हमें कार को छोटा भी करना है, तो छोटा करेंगे तो दोस्तों ऐसा लगेगा जूम आउट कर रहे हैं तो कार छोटी हो रही है और वो एक और रियलिस्टिक इफेक्ट देगा। तो यहाँ पर मैं इसको बड़ा कर देता हूँ, जैसे मेरी पिछले वीडियो में थी कार बड़ी, और मैं इसको बैक पे क्लिक कर देता हूँ, मतलब इसको स्क्रीन के पीछे ले जाता हूँ, तो ये हमारी कार बड़ी रहेगी। लेकिन दोस्तों जब जूम आउट होगा एंड में तो मैं इसको छोटा कर दूँगा। तो देखिए अब यहाँ पर हमारा जूम आउट हो गया है। अब मैं कार को हमारी इधर ले आता हूँ। तो दोस्तों मैं यहाँ पे अपनी कार को ले आया हूँ, इसको मैं हल्का सा बड़ा कर देता हूँ जितना भी मुझसे बड़ा हो रहा है। मैं इसको स्क्रीन के बाहर ले जाता हूँ।
दोस्तों थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है क्योंकि हम हैंड से करते हैं पूरी चीज़ें, तो इसीलिए थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। लेकिन दोस्तों मैंने इसको बाहर कर दिया है स्क्रीन के। अब आप देख सकते हैं दोस्तों, मैं इसको प्ले करके दिखाता हूँ कि कैसा लग रहा है। ये जूम आउट इफेक्ट बहुत ही ज़बरदस्त लगेगा आपको देखने में। दोस्तों हमारी कार छोटी भी होती जा रही है जैसे जैसे कैमरा बाहर आ रहा है, तो ये बहुत ही अमेजिंग इफेक्ट लगा मुझे। अब दोस्तों क्या करना है, हमने कार तो एनिमेट कर दी है, अब हमें चिड़ियाओं को लाना है क्योंकि ये हमारे सेकंड सीन में चिड़ियाएँ भी थी। तो आपको लेयर्स पे जाना है दोस्तों वापस, और मैं अब अपनी चिड़ियाओं को लेकर आ जाता हूँ। तो मैंने ये भी इंटरनेट से डाउनलोड की थी ग्रीन स्क्रीन चिड़ियाओं के लिए, तो मैं इसको लेकर आ जाता हूँ। लेयर्स के ऑप्शन में जाऊँगा मैं और मैं अपनी चिड़ियाओं को ले आ जाता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों ये बहुत बड़ी वीडियो है, लेकिन मुझे सिर्फ चिड़िया वाला पार्ट चाहिए, तो मैं उसको लेकर आ जाता हूँ। तो दोस्तों इसको मैं ट्रिम कर देता हूँ यहाँ से। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ से मेरी चिड़ियाँ आ रही हैं और ये धीरे धीरे यहाँ से आएंगी। यहाँ से मेरी चिड़ियाँ आ रही हैं, यहाँ तक चली गई। तो मैं इनको यहाँ से ट्रिम कर देता हूँ, trim right of play head, और ये मेरी चिड़ियाओं चिड़िया जो हैं वो यहाँ तक आ गई हैं। ये भी ग्रीन स्क्रीन पर है, तो इनका मैं जो ग्रीन स्क्रीन है वो इसको हटा देता हूँ। तो मैं क्रोमा की पे जाऊँगा, इनेबल करूँगा और मेरी जो ग्रीन स्क्रीन है वो हट जाएगी यहाँ से। अब मैं इसको थोड़ा मैनिपुलेट करता हूँ, मैं देखता हूँ कि इसको कैसे हटाया जा सकता है। तो यहाँ पर आप कल, मेरा जो कलर है वो रॉन्ग सेलेक्ट हुआ है, ऑरेंज, मैं इसको ग्रीन कर देता हूँ क्योंकि मुझे ग्रीन कलर हटाना है। और यहाँ पर मैं इसको थोड़ा सा आगे कर देता हूँ। अब आप देख सकते हैं कि मेरा ये जो कलर है वो सिलेक्ट हो गया है और मेरी चिड़ियाँ आ गई हैं। मैं चाहता हूँ दोस्तों कि ये ऊपर आएँ, तो इसलिए मैं यहाँ पर इनको ऊपर ले जाऊँगा। ठीक है दोस्तों, तो मैंने यहाँ पे बर्ड्स को भी ले आया हूँ मैं, और इसको मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ कि कितना अमेजिंग लगेगा आपको ये। तो मैंने ये प्ले कर दिया है और हमारी जो बर्ड्स हैं वो भी जाने लगी हैं।
अपनी स्क्रीन के उस पार। अब दोस्तों हमारी आखिरी चीज़ बची है, वो ये है कि हमें क्लाउड्स को लाना है। अगर आपने नोटिस करा होगा कि मैंने क्लाउड्स मेरे, मैंने क्लाउड्स को भी इंसर्ट किया था की फ्रेम टेक्निक की वजह से और वो बहुत अमेजिंग लग रहे थे। तो वो नेचुरल क्लाउड्स लग रहे थे, लेकिन मैंने उसको इंसर्ट किया था। तो मैं वो, मैं भी वो आपको एक बार करके दिखा देता हूँ कि मैं कैसे लेकर आया था उसे। तो यहाँ पर दोस्तों मैं अपने डाउनलोड्स में जाता हूँ और मैंने जो क्लाउड इंसर्ट किया था, ये ट्रांसपेरेंट क्लाउड है जो मुझे मिल गया था दोस्तों इंटरनेट से, तो मैं इसको इंसर्ट कर दूँगा और वही की फ्रेम टेक्निक से मैं इसको भी एनिमेट करूँगा दोस्तों। तो यहाँ पर इसको मैं थोड़ा कम कर देता हूँ इसकी ड्यूरेशन, और ये ड्यूरेशन मैं बिल्कुल आखिर में लाना चाहता हूँ इसे सेकंड वाले सीन में, और ये मैंने इसकी ड्यूरेशन सेट कर दी है। अब मैं इसको एनिमेट करूँगा। इसका जो आखिर वाला फ्रेम है मैं चाहता हूँ कि वो यहाँ पर रहे बिल्कुल आखिर तक, और जो हमारा इनिशियल फ्रेम है वो यहाँ पर रहे। दोस्तों ये थोड़ा डार्क डार्क लग रहा है मुझे, तो मैं इसका भी मैं आपको सोल्यूशन बताता हूँ कि इसके लिए आपको क्या करना है। तो ये मेरा फ्रेम सही सेट हो गया है, आप देख सकते हैं। मैं प्ले करके दिखाता हूँ आपको। तो ये हमारा क्लाउड भी जाने लगा है दोस्तों। अब हमारा क्लाउड थोड़ा डार्क लग रहा है, इसके लिए हम ओपेसिटी को इसे कम कर सकते हैं हल्की सी, तो हमारा थोड़ा सा क्लाउड स्क्रीन से मैच करने लगेगा। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर क्लाउड की की फ्रेमिंग तो कर दी है। अब मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ कि ये कैसा लग रहा है। तो मैंने ये प्ले कर दिया है और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे क्लाउड भी हमारा मूव होने लगा है। ऐसे ही आप एक और क्लाउड भी इंसर्ट कर सकते हैं और जितने क्लाउड चाहें उतने क्लाउड इंसर्ट कर सकते हैं। अब मैं आपको अब मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि आप Sound Effects कैसे इंसर्ट करें यहाँ पर और म्यूज़िक कैसे लगाएं। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे ऑलमोस्ट सारी चीज़ें कंप्लीट हो गई हैं, बस हमारा Sound Effects का काम बचा है जो मैं करना चाहूँगा यहाँ पर। तो सबसे पहले दोस्तों हमें क्या चाहिए, साउंड इफ़ेक्ट हमें चाहिए गाड़ी का साउंड इफ़ेक्ट, जो हमारी कार है उसका साउंड इफ़ेक्ट चाहिए हमें। तो हमें जाना पड़ेगा ऑडियो के ऑप्शन पर, और ऑडियो के ऑप्शन पर जाने के बाद हमें ये जो Sound Effects हैं हमें कार के और हमारे जो विंड का साउंड इफेक्ट है, बर्ड्स का साउंड इफेक्ट है, वो हमें ये हमें ऑनलाइन भी मिल जाएंगे। लेकिन अगर आपको ऑनलाइन नहीं देखना तो यहाँ पर Kinemaster का जो स्टोर है वहाँ पर भी बहुत सारे Sound Effects मौजूद हैं जो आप डाउनलोड कर सकते हैं। ये इनका म्यूज़िक का सेक्शन है, तो यहाँ पर आपको बहुत सारे म्यूज़िक्स देखने को मिल जाएंगे। ये Sound Effects का सेक्शन है, यहाँ पर आपको बहुत सारे Sound Effects देखने को मिल जाएंगे, जैसे थंडर हुआ, जो हमारे वाटर हुआ, और भी बहुत सारे Sound Effects हैं जो आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आप बहुत सारे एसेट्स भी डाउनलोड कर सकते हैं, इनके एलिमेंट्स भी डाउनलोड कर सकते हैं एनिमेटेड, जो आप अपने Cartoon Animation में यूज़ कर सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा ऐप है दोस्तों, आप इसको, इससे बहुत अच्छे Cartoon Animated videos बना सकते हैं अपने मोबाइल से ही। दोस्तों एक और बात मैं आपको बताना चाहता था कि ये Android और iOS दोनों में अवेलेबल है, तो आप अगर Android यूज़र हैं या आप iOS यूज़र हैं तो दोनों में ही आप ये काम कर सकते हैं। अब दोस्तों हमारे बात आई हमारे कार के Sound Effects की, तो दोस्तों मैंने इसका पहले ही देख लिया था मैंने। तो यहाँ पर मैं सी पे ऑप्शन पे जाता हूँ और सी पे कार पासिंग Sound Effects मैंने डाउनलोड कर लिया था, तो मैं इसको इंसर्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ कि कैसा लग रहा है ये।
तो ये दोस्तों हमारा शुरू में बिल्कुल ट्रांजिशन के टाइम पर आया है, तो मैं इसको ट्रिम कर देता हूँ थोड़ा सा और मैं इसको इनिशियल वाले टाइम पर ले जाता हूँ। तो चलिए मैं इसको प्ले करके दिखाता हूँ अब आपको। अब दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त लग रहा है ये। और यहाँ पर मैं क्या करूँगा दोस्तों, अब इसको यहाँ पर मैं नहीं लगाना चाहता, यहाँ पर मैं चाहता हूँ कि ये ऐसा ही रहे। अब यहाँ पर दोस्तों मैं इसको ट्रिम करूँगा क्योंकि ये बहुत देर में आ रहा है। देखिए आप पीक बहुत देर में आ रही है साउंड की, यहाँ पर म्यूज़िक की आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत देर में पीक आ रही है। तो मैं अब क्या करूँगा, यहाँ पर इस साउंड को ट्रिम कर दूँगा, मतलब स्प्लिट कर दूँगा, और यहाँ पर जो मेरी पीक आ रही है उसको मैं वापस ले आऊँगा इस तरफ। तो मैं इस पीक को यहाँ तक ले आता हूँ। अब मैं इसको प्ले करके दिखा देता हूँ आपको। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसको प्ले कर दिया है और ये हमारा जो Sound Effects है बहुत ही ज़बरदस्त लग रहा है दोस्तों मुझे तो। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इस जो एक्स्ट्रा साउंड है इसको मैं ट्रिम कर दूँगा इस लेयर के हिसाब से, और ये मैंने ट्रिम कर दिया है राइट से। हमारा कार का Sound Effects लग गया है दोस्तों। अब हमारी बारी आती है विंड के Sound Effects की। तो अब हम वापस वहीं जाते हैं और जो हमारी हवा चल रही है बहुत तेज़, उसका Sound Effects लगा देते हैं। तो जल्दी से मैं इसको लगा देता हूँ, विंड के डब्लू वाले ऑप्शन पे चला जाता हूँ, डब्लू डब्लू डब्लू। ये मैंने विंड का Sound Effects भी डाउनलोड कर लिया था दोस्तों, इसका भी मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। अब मैं इसको प्ले करके दिखा देता हूँ आपको। हमारा जो दोस्तों हवा है वो थोड़ी शुरू में सही नहीं आ रही थी, तो मैं इसको ट्रिम कर देता हूँ शुरू की हवा को, और मैं इसको ड्रैग करके शुरू में ले जाता हूँ। अब हम देखते हैं हवा का कैसा आ रहा है। दोस्तों हवा तो बहुत ही ज़बरदस्त लग रही है इसके अंदर। और दोस्तों दो-, जैसे जैसे Sound Effects हमारे कंबाइन होते जाएंगे और भी इंटरेस्टिंग और, और भी प्रोफेशनल लगने लगेगा हमारा एनिमेशन। तो मैंने विंड का लगा दिया है। अब हमारी बारी आती है बर्ड्स की। तो चलिए मैं बर्ड्स का भी Sound Effects लगा देता हूँ। ये पूरे ही सीन में बर्ड्स को मैं दिखाना चाहता हूँ कि ये मॉर्निंग का सीन है और पूरे, पूरे सीन में बर्ड्स हैं। तो मैं जल्द से जल्द मतलब पूरे ही टाइमलाइन में मैं बर्ड का Sound Effects लगा दूँगा। तो मैं जल्दी से चला जाता हूँ बर्ड्स वाले ऑप्शन पे जो मैंने डाउनलोड किया था बर्ड्स का sound effect, birds chirping sound effect. अब मैंने इसको ले लिया है और मैं इसको शुरू का ट्रिम कर देता हूँ क्योंकि शुरू में दोस्तों वो आवाज़ उनकी नहीं आ रही है और शुरू में सिर्फ ब्लैंक है, तो मैंने इसको कट करके फ्रंट में ले आया हूँ। अब देखते हैं दोस्तों हम।
दोस्तों हमारे बर्ड्स का भी बहुत ही ज़बरदस्त Sound Effects आ रहा है और एकदम प्रोफेशनल लुक लगने लगा है अब हमारे एनिमेशन पे। तो दोस्तों हमने सारे Sound Effects लगा लिए हैं। अब बारी आती है दोस्तों म्यूज़िक की। तो एक म्यूज़िक जो मुझे, आप म्यूज़िक अपने हिसाब से लगा सकते हैं, लेकिन एक म्यूज़िक जो मुझे अच्छा लगा था वो इसी का म्यूज़िक था जो ये बैकग्राउंड का था। तो इसका मैं म्यूज़िक ले लूँगा। कैसे लूँगा दोस्तों, यहाँ पर मैं इसको अनम्यूट करूँगा पहले और यहाँ पर मैं इसी को एक्सट्रैक्ट कर लूँगा दोस्तों, ठीक है। तो मैं एक्सट्रैक्ट ऑडियो कर लूँगा तो ये वाली लेयर तो म्यूट हो जाएगी जो हमारा बैकग्राउंड वाली लेयर है, लेकिन हमें एक और लेयर मिल जाएगी म्यूज़िक की। तो देख सकते हैं आप, ये म्यूज़िक की हमें एक लेयर मिल गई है, फ्री मोशन, और ये फ्री हमारा म्यूज़िक है जिसको हम यहाँ तक एक्सटेंड कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने कर दिया है। दोस्तों हमारा बेहतरीन Cartoon Animation तैयार है। अब हमें इसको Intro के साथ मर्ज करना है। तो सबसे पहले आप क्या करिए, इसको एक्सपोर्ट कर लीजिए, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर एक्सपोर्ट के ऑप्शंस हैं, आप इसको वीडियो में कन्वर्ट कर लीजिए जल्द से जल्द। और अब हमें क्या करना है दोस्तों, इस वीडियो जो हमारी एक्सपोर्टेड वीडियो है उसको और हमारी जो Intro वीडियो है उसको, उन दोनों को कंबाइन करना है और हमें उस Intro वीडियो का भी म्यूज़िक लगाना है, ठीक है दोस्तों। तो जल्द से जल्द हम उसे भी कर लेते हैं। तो दोस्तों हमारी वीडियो एक्सपोर्ट हो गई है, यहाँ पर ये आने लगी है। अभी मैं इसको ओपन नहीं कर रहा हूँ, अब मैं इसको बैक कर देता हूँ और हम एक और न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट करेंगे। यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसी आस्पेक्ट रेशो पे क्रिएट करेंगे और हमारी जो एक्सपोर्टेड वीडियोज़ हैं, पहला हमारा Intro और दूसरा हमारा जो एनिमेशन है उनको इंपोर्ट करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर मुझे क्या करना है, इसको मैं प्ले करके देख लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा बड़ा लग रहा है मुझे Intro Animation, तो इसको मैं थोड़ा ट्रिम कर देता हूँ। तो यहाँ पर जैसे मेरा ये आया है, सबसे पहले मैं इसको ट्रिम करने से पहले इसका जो म्यूज़िक है वो ऐड कर देता हूँ। इसका मैंने सर्च कर लिया था म्यूज़िक, ये मुझे Kinemaster के ही म्यूज़िक्स में मिला था, बहुत अच्छा म्यूज़िक जो एक्सट्रोवर्ट नाम से है। तो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। तो ये Intro म्यूज़िक बहुत ही अच्छा लगा मुझे, तो मैं इसको आपको प्ले करके दिखा देता हूँ पहले, ठीक है दोस्तों। तो ये मुझे अच्छा लगा, इसको मैं ट्रिम कर देता हूँ। ट्रिम राइट, मतलब मैं राइट का पूरा हटाना चाहता हूँ और यहाँ पर मेरा जो ये है वो रेडी हो गया है। इसको मैं शुरू का ट्रिम कर देता हूँ क्योंकि शुरू में बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रही थी, और मैं इसको ड्रैग करके शुरू में ले जाता हूँ।
और यहाँ पर मैं इसको और ट्रिम कर देता हूँ हल्का सा। अब यहाँ पे जो मेरी लेयर है उसको भी मैं थोड़ा सा कम कर देता हूँ दोस्तों। और यहाँ पर मैं एक ट्रांजिशन के लिए दोस्तों, ट्रांजिशन साउंड इफेक्ट, मतलब इस लेयर से हमारे इंट्रो लेयर से हम Cartoon Animation वाली लेयर पे जा रहे हैं, तो उसके लिए भी मुझे एक साउंड इफेक्ट बहुत अच्छा मिला था जो Kinemaster की लाइब्रेरी में से ही मिला था। तो एस एफ एक्स पे मुझे ये ड्रम रोलिंग साउंड इफेक्ट मिला था, तो मैं इसको प्लस कर देता हूँ। और यहाँ पर अब देखिए ये कैसा साउंड इफेक्ट है, इसको मैं हल्का सा ट्रिम कर देता हूँ। ठीक है दोस्तों, और ये इसको मैं ड्रैग कर लेता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो ये ड्रम का साउंड इफेक्ट यहाँ पे ख़त्म हो रहा है, इसको मैं यहाँ से ट्रिम कर देता हूँ और इसको हल्का सा मैं इधर ले जाता हूँ क्योंकि हमारा म्यूज़िक लेयर वहाँ पर है। हमारी म्यूज़िक लेयर थोड़ी सी ज़्यादा, बहुत ज़्यादा मतलब लाउड हो रही है शुरू में। इसके लिए दोस्तों इसका सोल्यूशन ये है दोस्तों, इसका सोल्यूशन ये है कि आप इस म्यूज़िक लेयर को हल्का सा एक्सट्रैक्ट करें, यहाँ से आप इसको वापस एक्सट्रैक्ट कर लें इसके ऑडियो को। और दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक और टेक्निक बहुत अच्छी बताना चाहता हूँ कि जो हमारा म्यूज़िक है वो एकदम से बिल्कुल लाउड नहीं आता। जो प्रोफेशनल एनिमेशंस होते हैं उसके अंदर म्यूज़िक स्लोली बिल्डअप करता है। तो इसके लिए दोस्तों एक वॉइस चेंजर का ऑप्शन देता है, वॉइस चेंजर नहीं दोस्तों, इसके लिए दोस्तों Kinemaster हमारा वॉल्यूम एनवेलप का ऑप्शन देता है, जहाँ से आप वॉल्यूम को ऊपर नीचे कर सकते हैं। तो ये वॉल्यूम एनवेलप का ऑप्शन है। यहाँ पर आपको की फ्रेम्स की तरह ही, जैसे की फ्रेम्स कर रहे थे हमने, वहाँ पर आप वॉल्यूम्स के फ्रेम बना सकते हैं। और तो मैं इसके वॉल्यूम के फ्रेम्स बना देता हूँ दो तीन, और यहाँ पर मैं इसका म्यूज़िक जो है वो स्लोली बिल्डअप करूँगा, तो ताकि मेरा जो ट्रांजिशन वाला साउंड इफेक्ट है वो, वो अच्छे से आवाज़ आने लगे उसकी। तो ये हमारा, इसका मैं थोड़ा फ्रेम जो है वो धीरे धीरे बिल्डअप करूँगा, पहले टेन, फिर थर्टी, फिर फिफ्टी कर दूँगा, उसके बाद फिर मैं करूँगा इसका सेवेंटी फाइव, और फिर हमारा डायरेक्ट हंड्रेड हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो स्लोली बिल्डअप होगा और बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल लगेगा। ठीक है दोस्तों, तो एकदम से बिल्डअप होगा और ये बहुत ही माइनर चीज़ है, लेकिन दोस्तों बहुत ही अच्छा लुक देता है आपके एनिमेशन को। ठीक है दोस्तों, तो हमारा एनिमेशन तैयार हो गया है। अब फाइनली हमें एक्सपोर्ट करना है इसको और हमारी वीडियो तैयार हो जाएगी। एक्सपोर्ट के बटन पे क्लिक करिए दोस्तों, और लाइक के बटन पे भी ज़रूर क्लिक करिएगा अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो। इस वीडियो को बनाने में थोड़ा टाइम लग गया है दोस्तों और मैंने बहुत ज़्यादा बातें भी की है।
लेकिन होपफुली आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे एनिमेशन बनाया जाता है kinemaster पे। मैं दोस्तों इसको बिगिनर फ्रेंडली बनाना चाहता था क्योंकि बहुत सारे ट्यूटोरियल्स होते हैं इंटरनेट पे kinemaster से रिलेटेड, लेकिन वो ऐसा समझाते हैं कि kinemaster का सबको सब कुछ मालूम है। लेकिन मुझे शुरू में जब मैंने सीखा था तो मुझे थोड़ी परेशानी हुई थी और मैंने इसीलिए बिगिनर फ्रेंडली टोन में हर चीज़ बिल्कुल एक एक चीज़ सिंप्लीफाई करके बताया आपको। तो इसलिए दोस्तों आपको अगर कोई सजेशन हो तो आप वो ज़रूर कमेंट्स में लिखिएगा, लाइक ज़रूर कर दीजिएगा वीडियो को, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा चैनल को दोस्तों। और ऐसे ही वीडियो आने वाली हैं kinemaster पे और भी बहुत सारे एनिमेशंस सॉफ्टवेयर्स पे, ऐप्स पे, तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों मिलता हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में। Good bye and take care.